ICC Champions Trophy अब रोमान चक मोड पर पहुँच चुकी है गुरुवार को लंदन के ओवल मैदान पर खेले गए मुकाबले में भारत को श्रिलंका के हाथों साथ विकेट से हार का सामना करना पड़ा भारत को इस मुकाबले में जीत का प्रबल दावेदार माना जा रहा था लेकिन श्रिलंकाई टीम ने शानदार प्रदर्शन करते हुए भारत के 321 के स्कोर को बौना साबित कर दिया अब गुरुप B गुरुप आफ टेथ हो गया है गुरुप B में अब सिर्फ दो मैच बचे हैं रविवार को भारती टीम ICC One Day रैंकिंग में नंबर एक पर काबिज साउथ अफरिका से बेड़ेगी वही सोमवार को पाकिस्तान और श्रिलंका के टीमें आमने सामने होगी ये दोनु मैच टाई करंगे कि गुरुप B से कौन सी दो टीम है सेमी फाइनल में पहुंचेंगी लीग स्टेज में भारत का अगला मुकाबला रविवार को साउथ अफरिका से होगा इस मैच को आप क्वाटर फैनल भी कह सकते हैं इस मैच को जीतने वाली टीम का अंतिम चार में पहुंचना लगबगता है हो जाएगा अगर भारत साउथ अफरिका को हरा देता है तो वो सेमी फाइनल में पहुंच जाएगा वोई अगर भारत हार जाता है तो चैंपिंस टॉफी 2017 में उसका सफर खत्म हो जाएगा सुमवार को पाकिस्तान का मैच श्रिलंगा से होगा सुमवार को पाकिस्तान और श्रिलंगा के बीच होने वाले इस मुकाबले में जीतने वाली टीम सीधे सेमी फाइनल में पहुंच जाएगी होई अगर बारिश के चलते मैचों में बाता पड़ती है तो रन रेट के आधार पर टीमों को सेमी फाइनल का टिकट मिलेगा फ्लेम मीडिया रिपोर्ट